हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं Saurabh Dubey Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे और बहुत ज़बरदस्त तैयारी चल रही होगी बोर्ड एग्जाम की। जैसा कि आज हम करने वाले हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, मतलब कि इस चैप्टर में क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उसकी बात करेंगे और थोड़े से प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके एग्जाम के लिए। तो देर किस बात की, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और बहुत ज़रूरी बात, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां मिलती है हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स को छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब कि ये सारी क्लासेज आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, उसका लाभ उठा सकते हैं, अच्छी पढ़ाई कर सकते हैं। और बेहतरीन पढ़ाई करने के लिए और बेहतरीन नंबर पाने के लिए एग्जाम में आप हमारे ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करना बिल्कुल ना भूलें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आइए देखते हैं कि दो चर वाले रैखिक समीकरण पार्ट तीन में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले, जैसा कि चैप्टर का नाम ही है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि समीकरण होते क्या हैं। जैसे कि आप बहुपद तो पढ़ चुके हैं, बहुपद क्या होते हैं आपको पता है कि किसी भी बीजीय व्यंजक में जो x square plus five x plus three ऐसा कुछ लिख दिया गया तो वो बहुपद हो जाता है। लेकिन जैसे ही उसमें बराबर का चिन्ह आता है, समता का बराबर का चिन्ह आ जाता है, इक्वल टू का चिन्ह आ जाता है, तो हम उसको नाम दे देते हैं किसका, समीकरण का। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं चार अंक गणितीय संक्रियाओं, मतलब कि प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है, गुणा हो सकता है और भाग, तो उससे जो चर और अचर को मिलाकर बनते हैं उसको तो हम बीजगणितीय व्यंजक बोलते हैं। कैसा दिखता है ये बीजगणितीय व्यंजक? ऐसा दिखता है। जैसे मैंने लिख दिया x square plus five x plus six, ये तो एक बीजगणितीय व्यंजक है, लेकिन जैसे ही इसमें बराबर का चिन्ह आता है और यहाँ पर कुछ भी आ जाता है, शून्य भी आ सकता है, एक दो तीन या एक्स वाई जेड कुछ भी आ जाए, मतलब कि बराबर का चिन्ह होना चाहिए, चर राशियां होनी चाहिए, तो हम उसको क्या बोल देंगे, समीकरण। तो यहाँ पे वही लिखा है, बराबर चिन्ह के साथ एक बीजगणितीय व्यंजक क्या बन जाता है, समीकरण बन जाता है। अगर बराबर का चिन्ह लगा है और बीजीय व्यंजक है तो बराबर के चिन्ह के साथ वाला बीजीय व्यंजक क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा समीकरण। बिना बराबर चिन्ह के यह केवल एक व्यंजक होगा। जैसे दो चीजें होनी चाहिए एक समीकरण के पास, पहली चीज चर राशियां होनी चाहिए, बिना चर राशियों के आप समीकरण नहीं लिख पाएंगे। चर राशियां होनी चाहिए, चर राशियां होनी चाहिए या अचर राशियां भी चलेंगी, चर या अचर राशियां रहेंगी, और दूसरी बात बहुत जरूरी, समता का चिन्ह होना चाहिए, इक्वल टू का बराबर का चिन्ह होना चाहिए। अगर बराबर का चिन्ह नहीं है तब हम उसको क्या बोलेंगे, बीजगणितीय व्यंजक। और जैसे ही बराबर का चिन्ह आ जाएगा तब आप उसको क्या बोलेंगे, बीजगणितीय समीकरण। बीजगणितीय समीकरण। कमेंट में बताना कि ये समीकरण है या नहीं है। कमेंट में बताएंगे आप कि यह समीकरण है या नहीं है। आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। I hope कि आप ये समझ चुके होंगे कि समीकरण क्या होते हैं। क्लियर है बात? अब हम देखेंगे दो चरों में रैखिक समीकरण। पहले तो हम बात कर लेते हैं एक चर में रैखिक समीकरण। इसमें दो चीजें आ रही हैं, एक तो बात मैं कर रहा हूं एक चर की और दूसरी मैं बात कर रहा हूं रैखिक समीकरण की, है ना। इसको तोड़ के समझेंगे कि एक चर का मतलब क्या हुआ और रैखिक समीकरण का मतलब क्या हुआ। एक चर का मतलब जिसमें चर राशि केवल एक हो, चाहे x हो चाहे y हो चाहे z हो। मान लो x में है वो एक ही चर होना चाहिए। और रैखिक समीकरण का मतलब अधिकतम घात कितनी होनी चाहिए, एक। अधिकतम घात एक। कहने का मतलब अधिकतम घात एक कब होगी, जैसे मैंने लिख दिया x धन पांच बराबर दो एक्स धन नौ, x धन पांच बराबर दो एक्स धन नौ। सबसे पहले मुझे ये बताइए आप, ये समीकरण है या नहीं है? सर इसमें चर राशियां भी आ रही हैं और बराबर का चिन्ह भी आ रहा है, ये समीकरण है नो डाउट। क्या ये एक चर में समीकरण है? क्या ये एक चर में है? हाँ सर, केवल और केवल x आ रहा है, मतलब कि यह एक चर में समीकरण है। क्या यह रैखिक समीकरण है? हाँ सर, x की अधिकतम घात केवल और केवल एक है, मतलब कि यह रैखिक चर में समीकरण है। क्या आप इतनी बात समझ चुके हैं कि एक चर में रैखिक समीकरण क्या होता है? अगर मैं अगली बात ऐसा लिख दिया x धन y बराबर दस, पहली बात मुझे बताइए क्या यह समीकरण है? सर इसमें चर राशियां आ रही हैं, बराबर का चिन्ह आ रहा है, समीकरण है, नो डाउट समीकरण है सर। क्या यह एक चर में है? नहीं सर, इसमें x भी आ रहा है और y भी आ रहा है। कहने का मतलब है यह दो चर की समीकरण है, यह दो चरों वाले समीकरण है, क्योंकि x और y, x और y दो चर राशियां आ रही हैं, तो ये दो चर वाले समीकरण हो जाएंगे। क्या यह रैखिक समीकरण है? मेन बात क्या है, क्या यह रैखिक समीकरण है? तो सर यहाँ x की भी सबसे बड़ी घात एक है, y की भी सबसे बड़ी घात एक है। अधिकतम घात अगर एक होती है तो ऐसे समीकरण क्या कहलाते हैं, रैखिक समीकरण। तो आपको ये तीन बातें समझ में आ चुकी कि समीकरण क्या होता है, एक चर में रैखिक समीकरण क्या होता है और दो चरों में रैखिक समीकरण क्या होते हैं। आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट।
दो चरों x और y में रैखिक समीकरण को प्रायः निम्नलिखित रूपों में लिखा जा सकता है। तो ये जो लिखा हुआ है ये रैखिक समीकरण का व्यापक रूप या मानक रूप है। क्या है ये? रैखिक समीकरण का व्यापक या मानक रूप है। क्या? ए एक्स धन बी वाई धन सी बराबर जीरो, ए एक्स धन बी वाई धन सी बराबर जीरो, जहां ए और बी का मान जीरो नहीं हो सकता, ए और बी का मान जीरो नहीं हो सकता। ए बी और सी क्या है? वास्तविक संख्याएं हैं, वास्तविक संख्याएं हैं। यहाँ पर उदाहरण दिया गया है और ये दोनों जो उदाहरण है ये भी एक दो चरों में रैखिक समीकरण है क्योंकि यहाँ पर x और y आ रहा है। ये भी दो चरों में रैखिक समीकरण है क्योंकि x और y आ रहा है और दोनों जगह आप देखेंगे तो सबसे बड़ी घात क्या है? एक है, मतलब ये रैखिक समीकरण है। चर कितने हैं? एक दो, तो दो चरों में रैखिक समीकरण है ये दोनों। दोनों में x और y आ रहा है तो दो चरों में रैखिक समीकरण होंगे। अगर केवल x आता तो यह एक चर में रैखिक समीकरण हो जाता। क्लियर है बात? समझ में आ रही है चीजें? बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे प्रश्न संख्या एक। X बराबर दो, y बराबर माइनस दो, रैखिक समीकरण इतना का हल है। हमें बताना है हल है कि नहीं। कैसे बताएंगे? कोई भी चीज, कोई भी नंबर किसी रैखिक समीकरण का हल कब होता है? मान लो एक मैंने एक चर में एक रैखिक समीकरण दे दिया, x धन पांच बराबर सात। X की जगह पे क्या रखने पर दोनों पक्ष बराबर हो जाएंगे? यहां पर दो पक्ष होते हैं, एक को हम बोलेंगे बायां पक्ष और इधर वाले को हम क्या बोलेंगे दोस्त? दायां पक्ष। बायां पक्ष और दायां पक्ष दो पक्ष होते हैं। बाएं पक्ष को हम शॉर्टकट में क्या बोलते हैं? लेफ्ट हैंड साइड LHS, और दाएं पक्ष को क्या बोलते हैं? RHS। Clear है इतनी बात? ऐसा मान x का ऐसा मान, x का ऐसा मान जिसको रखने पर दोनों पक्ष आपस में बराबर हो जाएं, वही इस समीकरण का हल कहलाएगा, वही इस समीकरण का हल कहलाएगा। जैसे x की जगह पर अगर आपने दो रख दिया, x की जगह पर अगर आपने दो रख दिया तो दो धन पांच सात होता है, इधर भी सात आ गया, इधर भी सात आ गया, मतलब x बराबर दो इस दिए गए समीकरण का क्या हो जाएगा? एक हल हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर दो चरों में रैखिक समीकरण है, x धन y बराबर दस, अब अगर मैंने x बराबर पांच ले लिया और y बराबर भी पांच ले लिया तो x बराबर पांच और y बराबर पांच दिए गए समीकरण का हल होगा। क्यों? क्योंकि सर पांच धन पांच करने पे ये भी दस आ गया, बायां पक्ष भी दस आ गया, दायां पक्ष भी दस है, मतलब कि यह एक, ये जो हल दिया हुआ है x और y का, ये इस रैखिक समीकरण का, दो चरों में रैखिक समीकरण का क्या है? हल है। नोट डाल के एक पॉइंट लिखेंगे, नोट डाल के पहले एक पॉइंट लिखेंगे। पॉइंट क्या है कि अगर एक चर का रैखिक समीकरण है तो इसका केवल और केवल एक ही हल होता है। एक चर वाले रैखिक समीकरण में कितने हल होते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में? ये क्वेश्चन एक नंबर में बहुविकल्पी में पूछा जा चुका है। एक चर वाले रैखिक समीकरण के हल कितने होते हैं, जल्दी बताइए सभी लोग। एक चर वाले रैखिक समीकरण के अद्वितीय हल हैं। रैखिक समीकरण का अद्वितीय हल होता है, मतलब केवल और केवल एक हल होता है, केवल और केवल एक हल होता है, अद्वितीय हल होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं दो चरों वाले रैखिक समीकरण के, जैसे कि इसमें केवल एक ही आंसर आ सकता है, x की जगह केवल दो रखने पर ये दोनों पक्ष बराबर होंगे। क्या दुनिया में और भी कोई नंबर है जिसको x की जगह पर आप रखेंगे और दोनों पक्ष बराबर होंगे? नहीं होंगे, नहीं हो सकते, क्योंकि ये एक चर वाला रैखिक समीकरण है और एक चर वाले रैखिक समीकरण का कैसा हल होता है? अद्वितीय, मतलब उसके जैसा कोई नहीं। लेकिन हम अगर हम बात करते हैं दो चर वाले रैखिक समीकरण के, तो दो चर वाले रैखिक समीकरण के रैखिक समीकरण के अनेकों हल होते हैं। समीकरण के अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, अनेक हल होते हैं। ये बात समझ गए आप? ये बात हर एक स्टूडेंट समझ चुका है। कैसे सर, आपने तो एक ही हल बताया है, ये तो है, ये क्या दो चर वाले रैखिक समीकरण, ये तो है दो चर वाला रैखिक समीकरण, आपने तो केवल एक ही हल दिया कि x बराबर पांच y बराबर पांच। नहीं दोस्त, यहां देखो x बराबर छह और y बराबर चार मिल गया ना। क्या ये हल नहीं होगा? क्या छह धन चार लिखने पे दस नहीं आएगा? क्या x बराबर सात और y बराबर तीन लिखने पर हल नहीं आएगा? ऐसे आप अनेकों हल लिख सकते हैं, लेकिन इसके लिए नहीं लिख सकते हैं, इसके लिए नहीं लिख सकते हैं, दो चर वाले के लिए लिख सकते हैं। एक बेहतरीन सा स्क्रीनशॉट लेंगे और बढ़ेंगे हम अपने प्रश्न संख्या एक पर और देखेंगे कि इसमें क्या बोला गया है। इसमें बोल रहा है कि क्या ये दिए हुए समीकरण का हल है। तो दिए हुए समीकरण में दो पक्ष होते हैं, एक हो गया अपना बायां पक्ष और एक हो गया दोस्त अपना दायां पक्ष। बायां पक्ष और दायां पक्ष। अगर x और y का मान रखने पर बायां पक्ष और दायां पक्ष आपस में बराबर हो जाएंगे तब तो हम बोल देंगे कि यह इसके हल हैं, और नहीं होंगे बराबर तो हम बोलेंगे यह इसका हल नहीं होगा। जैसे यहां पर अगर हम लेफ्ट हैंड साइड मतलब बाएं पक्ष की बात करें तो ये है पांच एक्स धन तीन वाई। एक्स और वाई का मान रखेंगे, x की जगह पर आप दो रखेंगे और y की जगह पर आप कितना रखेंगे, माइनस दो।
ऐसा करने पर पाँच गुणे दो दस हो जाएगा और तीन गुणे माइनस दो हो जाएगा माइनस का छः, और हमारा कितना आ गया चार। क्या ये दाएं पक्ष के बराबर है? जी, चार जो है वो दायां पक्ष के बराबर है। तो आप देख सकते हैं कि हमने बायां पक्ष लिया था, लेफ्ट हैंड साइड लिया था और ये राइट हैंड साइड के बराबर आ गया। कहने का मतलब है कि दिया हुआ युग्म, दिया हुआ x और y का युग्म x बराबर दो और y बराबर माइनस दो दिए हुए रैखिक समीकरण के हल होंगे। क्लियर है ये? क्लियर है? कोई डाउट है क्या इसमें? हो ही नहीं सकता, ये तो बड़ा आसान था सर। धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि दो चरों वाले रैखिक समीकरण के युग्म, दो चरों वाले रैखिक समीकरणों के युग्म क्या होते हैं। अभी तक तो हम केवल दो चरों वाले रैखिक समीकरण की बात कर रहे थे, जैसे मैंने अभी बताया था आपको x धन y बराबर दस, तो इसका युग्म नहीं था, मतलब ये अकेला था। अब हम जोड़े में लेंगे इनको, जोड़े में, जोड़े में मतलब युग्म की बात करेंगे। दो समान चर माना x तथा y में दो रैखिक समीकरणों को दो चरों के रैखिक समीकरणों का युग्म कहते हैं। मतलब दो समान चर वाले होने चाहिए और दो रैखिक समीकरण होने चाहिए, इसकी तरह एक नहीं। इसी के साथ अगर हमने एक और लिख दिया कि x माइनस वाई बराबर x माइनस वाई बराबर दो, अब ये हो गया युग्म, अब ये हो गया युग्म। तो वही बोल रहा है कि दो समान चर, मतलब अगर एक में एक्स वाई आया तो दूसरे में भी एक्स वाई ही आना चाहिए, दो रैखिक समीकरण होने चाहिए को दो चरों के रैखिक समीकरण युग्म कहते हैं। अब ये हो गया दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म, युग्म का मतलब जोड़ा। दो चरों x तथा y में दो चरों के रैखिक समीकरणों का सामान्य रूप निम्नलिखित है। इनका जो मानक रूप होता है, सामान्य रूप होता है, व्यापक रूप होता है, वो क्या होता है, ऐसे याद करो। ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर शून्य और ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर शून्य। ये दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म का मानक रूप होता है, युग्म का मानक रूप होता है। अगर हम केवल दो चर वाले रैखिक समीकरण की बात करते हैं तो उसका मानक रूप ये होता है। युग्म नहीं होगा तो ये होगा मानक रूप, और युग्म आ जाएगा तो हमें जोड़े में लिखना पड़ेगा, मतलब ए वन ए टू करके लिखना पड़ेगा। क्लियर है ये बातें? क्लियर है? जहां A one B one C one, A two B two C two, ये सभी वास्तविक संख्याएं हैं। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और हम बढ़ रहे हैं आगे, और हम बढ़ रहे हैं आगे और देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है। दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म का आलेखीय निरूपण, मतलब कि ग्राफ कैसे बनाते हैं। अगर दो चर वाले रैखिक समीकरण हैं तो उनका ग्राफ कैसे बनाते हैं, नाइन्थ क्लास में भी आपने सीखा है, यहां पर भी सीख रहे होंगे हम। दो रेखाएं जो रैखिक समीकरण युग्म को निरूपित करती हैं केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं। देखो यहां पर अगर दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म की बात करें, आपको यह बात पता होनी चाहिए कि जो रैखिक समीकरण है, अगर कोई रैखिक समीकरण है, चाहे वो एक चर का हो चाहे वो दो चर का हो, अगर कोई रैखिक समीकरण है तो इसका ग्राफ बनेगा सरल रेखा, स्ट्रेट लाइन। क्या बनेगा हमेशा? सरल रेखा। मतलब आप रैखिक समीकरण को जब ग्राफ बनाते हैं तो एक सीधी लाइन, स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा प्राप्त होती है आपको। लेकिन जब युग्म होगा तो आपको दो सरल रेखाएं प्राप्त होंगी। ऑब्वियस सी बात है, अगर दो समीकरण हैं, दो रैखिक समीकरण हैं, तो आपको दो सरल रेखाएं प्राप्त होंगी। अब दो सरल रेखाएं कैसे कैसे हो सकती हैं, यहां देखें। पहला कंडीशन हो सकता है दोनों सरल रेखाएं एक दूसरे को आपस में काट रही हों, एक दूसरे को आपस में काट रही हों, प्रतिच्छेद कर रही हों, इंटरसेक्ट कर रही हों, ऐसे। दूसरा कंडीशन हो सकता है सर ये दोनों सरल रेखाएं एक दूसरे के समानांतर हों, एक दूसरे के समांतर रेखाएं हों, ऐसा। या एक चीज और हो सकता है, एक दूसरे के ऊपर हों, जिनको हम संपाती रेखाएं कहते हैं, जिनको हम संपाती रेखाएं कहते हैं। तो ऐसी रेखाओं को हम बोलते हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं। क्या बोलते हैं? इंटरसेक्टिंग लाइंस। अगर इसको तो आपको पता ही है, समांतर रेखाएं बोलते हैं, पैरेलल लाइंस, समांतर रेखाएं, पैरेलल लाइंस। एकदम एक एक बात समझना है, एक एक चीज, एक एक पॉइंट समझना है दोस्त। इसको बोलते हैं सर संपाती रेखाएं, संपाती रेखाएं, ओवरलैपिंग लाइंस। क्लियर है? क्या और भी कुछ हो सकता है? अगर दो रेखाएं हैं तो बस यही तीन केस बन सकता है और कुछ नहीं हो सकता। या तो दोनों एक दूसरे को काटेंगी, या तो एक दूसरे को कहीं नहीं काटेंगी, या तो एक दूसरे के ऊपर होंगी, मतलब हर जगह पर काटेंगी, हर जगह पर काटेंगी। ये तीन केस बनता है आपका, ये तीन केस आपका बनता है और कोई केस नहीं बनता। जब भी आप ग्राफ बनाएंगे या तो ऐसा बनेगा, या तो ऐसा बनेगा, या तो ऐसा बनेगा। ये बात क्लियर है। तो सबसे पहला, पहला केस क्या है कि जब दोनों एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, पहला वाला केस है। ये वाले केस की हम बात कर रहे हैं इस पॉइंट में, पहले वाले केस की। मतलब ये कैसी रेखाएं हो जाएंगी? प्रतिच्छेदी रेखाएं, इंटरसेक्टिंग लाइंस। एक बात याद रखना, दोनों रेखाएं अपने आप को एक दूसरे को जहां पर कट करेंगी वही उतने ही हल होंगे। यहां पर कितनी जगह काट रही हैं? एक जगह। तो प्रतिच्छेदी रेखाओं के केस में, ऐसे केस में कितना हल होगा? अद्वितीय, केवल और केवल एक हल, केवल और केवल एक हल होगा जब ऐसा होगा। क्या यहां पे काट रही हैं एक दूसरे को? सर यहां तो काट ही नहीं रही हैं, तो यहां कोई हल नहीं होगा, कोई हल नहीं होगा। एक एक बात समझना, एकदम लाइन से चलेंगे, कोई हल नहीं होगा।
क्या बताया मैंने, कोई हल नहीं होगा यहाँ पे। और यहाँ पर सर, यहाँ पर तो बहुत जगह काट रही हैं, यहाँ भी काट रही, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर है, हर जगह पर काट रही हैं। तो यहाँ पर अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। कोई डाउट, कोई डाउट यहाँ तक बातें सारी क्लियर हो रही हैं? ठीक है, तो हमने पहला केस देख लिया कि जब दो रेखाएं, दो रेखाएं जो रैखिक समीकरण युग्म को निरूपित करती हैं केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, वो ये वाला केस है, पहला केस है। अब आगे की बात करेंगे, एक स्क्रीनशॉट लेंगे बेहतरीन सा, एकदम एचडी क्वालिटी में एक स्क्रीनशॉट ले लिया। अब देखते हैं दूसरा कंडीशन जो मैंने बताया था कि सर हो सकता है दोनों रेखाएं समांतर रेखाएं हों, दोनों रेखाएं कहीं भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं तो एक दूसरे के समांतर हो जाएंगी। और ये तीसरा केस सर जहां पर एक दूसरे के ऊपर ही हैं दोनों रेखाएं, तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, ये पूर्णतः एक दूसरे को ढक लेती हैं और ऐसी रेखाओं को हम बोलते हैं दोस्त क्या, संपाती रेखाएं। ऐसी रेखाओं को हम क्या बोलते हैं, संपाती रेखाएं। तो ये तीनों चीज आपको क्लियर हो चुकी हैं कि दो सरल रेखाएं। सबसे पहली बात तो ये हो गई कि अगर दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है, युग्म का मतलब आपको दो सीधी रेखाएं मिल रही हैं। अब दो सीधी रेखाएं कैसी कैसी हो सकती हैं, एक दूसरे को या तो काट रही होंगी, या तो एक दूसरे के समांतर होंगी, या तो एक दूसरे के ऊपर होंगी, और कोई केस नहीं बनेगा। आप सोच के देख लो। मैंने और एक बात बताई थी, जितनी जगह पर कटान बिंदु मिलेगा उतने हल होंगे, उतने सॉल्यूशंस होंगे, उतने हल होंगे। कितने? एक हल सर, एक जगह पर मिल रही है तो एक हल, सर कहीं भी नहीं मिल रही है तो कोई हल नहीं, सर अनेकों अनेक हल, हर पॉइंट पर मिल रही है तो अनेकों अनेक हल, अनेकों अनेक हल। शाब्दिक प्रश्नों का बीजीय निरूपण होता क्या है, हमें वर्ड प्रॉब्लम्स मिलती हैं जिनको आप लोग इबारती प्रश्न भी बोलते हैं। ऐसे वर्ड प्रॉब्लम्स का बीजी हल कैसे निकालते हैं, वहां पर क्या होता है कि आपको पहले पहचानना होगा कि किसको एक्स मानना है और किसको वाई मानना है, मतलब आपको चर राशियों को पहचानना होगा। उसके बाद क्या करना है, प्रश्न में दी गई स्थितियों का प्रयोग करके एक्स और वाई में आपको समीकरण बनाना होगा। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें मैं कैसे बनाऊंगा एक छोटा सा ओवरव्यू आपको बताता हूं। इसमें मैं बताऊंगा जैसे नाव पर आधारित प्रश्न, नाव पर आधारित प्रश्न, उसके बाद भिन्न पर आधारित प्रश्न होता है ना, अंश में दो जोड़ दिया, हर में दो घटा दिया, ये बन गया वो वाला भिन्न पर आधारित प्रश्न, आयु पर आधारित प्रश्न, ऐसे करके एक सेपरेट वीडियो भी मिलने वाली है आपको। ऐसे करके एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये जो वर्ड प्रॉब्लम्स आपको जब तक टेंथ में पढ़ते हो तब तक आप लोग परेशान रहते हो, उस परेशानी का इलाज हो जाएगा मेरे दोस्त। यहाँ पर इसको देख लेंगे आप, एक भी क्वेश्चन इतने बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेनेशन होगी कि एक भी किसी भी टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए। एक और आता है ना, ये दो अंकों से बनने वाली संख्याएं, उनको उलट पलट के क्या होगा, ये सब बातें करेंगे हम कहां पर, इस वाले टॉपिक में। तो उसी टॉपिक से रिलेटेड यहां पर बोला गया है कि शाब्दिक प्रश्नों का बीजीय निरूपण। शाब्दिक प्रश्नों का बीजी, बीजीय निरूपण मतलब कि आपको एक वर्ड प्रॉब्लम दी गई होगी, उसमें चर राशियों को पहचानना होगा, एक्स वाई में समीकरण लिखना होगा, तो उसकी बात यहाँ पर की गई है। जैसे कि यहाँ पर प्रश्न संख्या दो, एक तो हमने कर लिया, एक डेमो देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या है, किस तरह के प्रश्न आते हैं। जैसे दिया है, एक भिन्न के अंश व हर में दो जोड़ने पर भिन्न का मान इतना हो जाता है, और यदि उसके अंश तथा हर दोनों में से चार घटाया जाए तो भिन्न का मान एक बट्टे दो हो जाता है। इस स्थिति का बीजगणितीय तथा आलेखीय निरूपण कीजिए। इसके लिए आपको समीकरण लिखना है और समीकरण लिखने के साथ साथ उसका ग्राफ भी बनाना है। अब देखना यहां पर मैं इस क्वेश्चन को कैसे आसान करता हूं आपके लिए। मूल भिन्न माना अंश x तथा हर y है, हमने मान लिया न्यूमरेटर अंश जो है वो x है तथा हर जो है वो y है। तो मुझे बताओ ऐसे भिन्न जिसका अंश जो है वो हर, x है और हर जो है वो y है, क्या बन जाएगी? सर ये तो बड़ा आसान है, ये क्या पूछ लिया आपने। मूल भिन्न ओरिजिनल फ्रैक्शन, मूल भिन्न क्या बन जाएगी सर? ऊपर आता है अंश और नीचे आता है हर, तो ये बन जाएगा x बट्टे वाई। ये क्या बन जाएगा? X बटे वाई, x बटे वाई, ये बन गया अपना मूल भिन्न। इतना कर लेंगे बस, इसका यही कॉन्सेप्ट है। अगर ये कर ले गए आप, स्टार्टिंग की दो लाइन ये लिख दिए, तो ये क्वेश्चन अपने आप हो जाएगा। कैसे, आइए देखते हैं, आइए देखते हैं। ये तो कॉन्सेप्ट की बात हो गई। पहला कंडीशन क्या है, एक भिन्न के अंश व हर में दो जोड़ने पर भिन्न का मान चार बट्टे पांच हो जाता है। ठीक है, बोल रहा है कि अंश में भी दो जोड़ दो, हर में भी दो जोड़ दो, कर दो ऐसा, क्या दिक्कत आ रही है, कर दो ऐसा। ऊपर नीचे नीचे दो जोड़ने पर भिन्न का जो मान हो रहा है वो चार बट्टे पांच हो रहा है, तो भिन्न का मान हमने कर दिया चार बट्टे पांच। अब इसको हमें क्या करना है कि एक रैखिक समीकरण के रूप में लिखना है, एक मेन फॉर्म के रूप में लिखना है। कैसे लिखेंगे? तिर्यक गुणा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे इसका। पांच जो है इन दोनों में गुणा हो जाएगा, मतलब पांच कोष्टक में ब्रैकेट में x प्लस टू एंड चार इन दोनों में गुणा हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा चार कोष्टक में y धन दो। क्लियर, कोई डाउट नहीं है। अब देखो पांच इन दोनों से गुणा होगा तो बन जाएगा पांच एक्स धन पांच गुणे दो दस, चार वाई धन आठ, चार गुणे दो आठ। यहां से आप अगर एक समीकरण बनाएंगे, चार वाई को इधर लाएंगे तो माइनस चार वाई और ये दस उधर जाएगा तो आठ माइनस दस माइनस दो हो जाएगा। ये समीकरण संख्या आपकी एक बन चुकी है, ये समीकरण संख्या एक बन चुकी है। यहाँ पे आपको कितने चर दिख रहे हैं सर? दो, तो आपके पास समीकरण भी दो होना चाहिए इनका हल निकालने के लिए। मतलब कि आगे की बात करेंगे, और यदि उसके अंश तथा हर दोनों में चार घटाया जाए, कंडीशन टू क्या है कि दोनों में चार घटा दो सर, ऊपर भी चार घटा दो और नीचे भी चार घटा दो, तो क्या हो जाता है? तो भिन्न का मान एक बट्टे दो हो जाता है। भिन्न का मान हो गया एक बट्टे दो, कर देंगे तिर्यक गुणा। दो जाएगा x माइनस फोर में मल्टीप्लाई होगा और एक इसमें गुणा होगा, एक से किसी में भी संख्या में गुणा करेंगे वही संख्या आ जाती है, तो यहां आ जाएगा y minus चार। क्लियर, कोई डाउट नहीं है, बहुत बेहतरीन। दो इन दोनों में गुणा होगा तो दो एक्स माइनस दो गुणे चार आठ बराबर y minus चार। Y को इधर लाओगे दो एक्स माइनस वाई और ये आठ को उधर ले जाएंगे तो माइनस चार धन आठ। तो यहां से हमारे पास दूसरा समीकरण आ गया कितना, ये ये समीकरण संख्या दो हो चुकी है। क्या कोई डाउट है दोनों समीकरण बनाने में? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, ले लिया। अब हमें बोला गया है कि सर इसका ग्राफ बना के दिखाइए, आप इसका ग्राफ बना के दिखाइए। तो ग्राफ बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें स्पेस चाहिए थोड़ा सा, तो एक बार स्क्रीनशॉट तो आप ले ही चुके हैं। अब इन चीज़ों को हटा देते हैं, हम बात करेंगे केवल दोनों समीकरणों की। दोनों समीकरणों को मैं किनारे लिख देता हूं। पहला समीकरण है पाँच एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस दो, ये पहला समीकरण है अपना। और दूसरा समीकरण अपने पास दो एक्स माइनस वाई बराबर चार, दो एक्स माइनस वाई बराबर चार, ये अपना दूसरा समीकरण हो जाएगा। कैसे ग्राफ बनाना है आइए सीखते हैं। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी किसी भी ईयर का, किसी भी वर्ष का अगर क्वेश्चन पेपर देखेंगे टेंथ क्लास बोर्ड का, उसमें ग्राफ जरूर आया होगा, ग्राफ जरूर आया होगा, किसी भी बोर्ड का देख लीजिए आप। तो ग्राफ बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये विस्तृत उत्तरीय प्रश्न में आता है, लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस में आता है, तो इसको हम बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, समझ रहे होंगे। ये दोनों आपके पास क्या है, ये दोनों सर अपने पास समीकरण है, इनका ग्राफ बनाना है। सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम ये है कि पहली इक्वेशन के लिए हमें एक टेबल बनानी पड़ेगी जिसमें एक तो x और y का मान होना चाहिए दो बार, ठीक है। कैसे सर, पहला वाला इक्वेशन ले लो आप, पहला वाला इक्वेशन, पहला वाला समीकरण ले लिया। अब इसमें एक बार आप x को जीरो रखो, फॉर x बराबर जीरो। अगर x बराबर शून्य हो गया तो पाँच गुणे शून्य तो शून्य हो जाएगा, तो बचेगा क्या, माइनस का चार वाई बराबर माइनस का दो, माइनस से माइनस कट जाएगा, y बराबर दो बट्टे चार और ये आ गया एक बट्टे दो। एक बात समझना मेरी, ऐसे मान लेने हैं कि आपको भिन्न ना मिले, ऐसे मान लेने हैं आपको कि भिन्न ना मिले। मिल गई, ये तो आसान है, ये तो शून्य दशमलव पाँच को निरूपित करना फिर भी आसान है, कोई दिक्कत नहीं, इसको ले सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या मिल जाता है, सात बट्टे तीन, तो ऐसे भिन्न को नहीं लेना है। अभी कहीं ना कहीं आएगा तो आपको समझ में आएगा। जब हमने x को शून्य लिया तो y का मान कितना आ गया, शून्य दशमलव पाँच। Y का मान कितना आ गया, शून्य दशमलव पाँच। अब हम क्या करेंगे, अब हम x बराबर कुछ और लेंगे, या आप y बराबर भी ले सकते हैं, लेकिन हम x बराबर लेते हैं यहाँ पे कितना, x बराबर अगर हमने ले लिया दो, x बराबर हमने ले लिया क्या, दो, x बराबर दो लेने पे क्या होगा, पांच गुणे दो माइनस चार वाई बराबर माइनस दो, पांच गुणे दो दस हो जाएगा और दस को उधर उधर भेजेंगे तो माइनस का दस हो जाएगा, माइनस चार वाई बराबर माइनस बारह, माइनस से माइनस कैंसिल और y बराबर बारह बट्टे चार, बारह बट्टे चार कितना हो जाता है तीन, बारह बट्टे चार कितना हो जाता है तीन। आपने देखा जब x का मान हमने दो लिया तो उस केस में y का मान हमारे पास तीन आ रहा है। कोई दिक्कत यहाँ तक क्लियर है? हमें दो पॉइंट मिल गए हैं पहले वाले के, अब दो पॉइंट हमें ढूंढने हैं दूसरे वाले ग्राफ के, तो उसके लिए भी एक ऐसे ही टेबल बनाएंगे। बना दिया, ये हो गया x और ये हो गया y। अब इस टेबल में क्या करना है, ध्यान से सुने मेरी बात। पहले हमने क्या किया, x को शून्य ले लिया, x बराबर जीरो। जब आप x बराबर जीरो यहां पर रखेंगे तो ये तो शून्य हो जाएगा, माइनस वाई बराबर चार बचेगा और y का मान आ गया माइनस चार। मतलब कि जब हमने x का मान शून्य लिया था तो y का मान हमारा माइनस का चार आ रहा था। क्लियर है ये बात? अब y का मान हम एक बार शून्य ले लेते हैं, फॉर y बराबर जीरो। जब y शून्य होगा तो क्या बचेगा हमारे पास, दो एक्स बराबर चार और x बराबर चार बटे दो मतलब कि दो। जब y का मान शून्य हो रहा था तो x का मान आ गया दो। क्लियर है बात, कोई डाउट नहीं है। अब हमारे पास दो दो पॉइंट्स दोनों ग्राफ के आ चुके हैं, दोनों इक्वेशंस के आ चुके हैं। तो अब हम एक ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहला काम, हम दो लाइन खींचेंगे, एक तो अपना y axis हो जाएगा, y अक्ष, और दूसरा अपना क्या हो जाएगा, x अक्ष। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले यही काम करते हैं हम, दो अक्ष खींच लिया, इसको बोल दिया x अक्ष, x x डैश, और ये बोल दिया हमने y y डैश। क्लियर है ये, कोई डाउट यहां तक? चलो अब देखते हैं हम यहाँ पर नंबर्स मार्क्स कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर, इसको मार्किंग कर लेंगे, minus one minus two minus three, ऊपर ऐसे ही वन टू थ्री फोर, और नीचे क्या हो जाएगा, minus one, minus two, minus three and minus four. यहां तक सारी बातें क्लियर है, ठीक है। अब देखो, जब x का मान शून्य था तो y का मान शून्य दशमलव पांच था। कहने का मतलब क्या है, जब x जीरो था, जब x जीरो था तो y शून्य दशमलव पांच था, मतलब ये पॉइंट यहां पर आ जाएगा बिल्कुल बीच में जीरो और वन के। और जब x का मान दो था तो y का मान कितना था, तीन था। जब x का मान दो था तो y का मान कितना था, तीन। अब इन दोनों को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे, <clears throat> सॉरी, इन दोनों को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे इस प्रकार से। ये बन गया इस वाले का ग्राफ। मतलब जो पहली इक्वेशन लिखी थी, जो पहला समीकरण लिखा था आपका, उसका ग्राफ बन चुका है। इसी प्रकार से हम दूसरे समीकरण का ग्राफ बनाएंगे। दूसरा वाला कहाँ गया, ये रहा। इसमें देखो, जब x का मान शून्य था तो y का मान माइनस चार था। कहने का मतलब क्या, जब x शून्य होगा तो y का मान माइनस चार, तो ये वाला पॉइंट आपको मिल चुका है। और दूसरा पॉइंट क्या है, जब x का मान दो था तो y का मान शून्य था, जब x का मान दो था तो y का मान शून्य, ये वाला पॉइंट। इन दोनों को मिला लेंगे, इन दोनों को मिला लेंगे ऐसे, तो ये इन दोनों रेखाओं का क्या हो गया, ग्राफ बन चुका है। इसको आप ग्राफ पेपर पर बनाएंगे तो और अच्छा बनेगा, क्योंकि वहां पर स्केल होगा और इनके बीच की जो स्पेसिंग है, जो जगह है, वो बराबर बराबर होगी। तो इसको आप ग्राफ पेपर पर जरूर बनाएंगे। क्लियर है ये पॉइंट? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या है। हमने देखा कि वर्ड प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं। हम पहले इसको समीकरण के रूप में लिख दिए थे, फिर उसका ग्राफ बनाने का बोला, आलेखीय निरूपण की बात की, तो वो हमने कर दिया। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। निम्न रैखिक समीकरण युग्म का आलेखीय निरूपण कीजिए तथा वह बिंदु भी ज्ञात कीजिए जहां रेखाएं y अक्ष को प्रतिच्छेद करती हैं। ध्यान से देखिए, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है ये, तो बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है। पहला, इसको फाइव को इधर भेज देंगे जिससे कि थोड़ा सा आसान हो जाए हमारे लिए। इस समीकरण को मैंने यहाँ लिख दिया। अब जैसा कि आपको पता है, सबसे पहले हमें एक टेबल बनाना है और दो पॉइंट ढूंढना है। दो पॉइंट ढूंढना है एक टेबल बनाकर। यहाँ पर x आ गया, यहाँ पर y। जब x बराबर शून्य होगा, जीरो, तो ये तो जीरो बन गया, y का मान पाँच आ जाएगा। क्लियर हुआ ये? जब x बराबर जीरो होगा तो ये तो जीरो बन जाएगा, y का मान पाँच आ जाएगा। क्लियर है? ठीक है। और जब x का मान कितना ले लें, एक ले लेते हैं। जब x का मान एक होगा, यहां पर एक रख के देखो क्या हो रहा है, तीन गुणे एक धन पांच बरा y धन y बराबर पांच, तीन इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा तो पांच माइनस तीन, और y का मान आ चुका है दो। तो जब x का मान एक होगा तब y का मान दो होगा, इसका ग्राफ बन जाएगा। इसी प्रकार से हम दूसरे वाले समीकरण को लेंगे। दूसरा समीकरण क्या है, टू एक्स माइनस वाई बराबर, इसका भी पाँच उधर भेज दो, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, एक बार x बराबर अगर हमने यहाँ पर जीरो लिया तो ये तो जीरो हो गया और माइनस उधर चला जाएगा तो y का मान माइनस पाँच आ जाएगा। तो पहला पहला सॉल्यूशन हमें मिल चुका है, पहला सॉल्यूशन हमें मिल चुका है। क्या है ये, यहाँ पर x है, यहाँ पर y है, और हमने देखा कि जब x का मान शून्य होगा तो y का मान माइनस का पाँच होगा। समझना पड़ेगा ये सब। हल निकालना आपको नाइन्थ क्लास में भी सिखाया गया था, ऐसे ऐसे करके बहुत सारे हल निकाल सकते हैं, तो वही हम हल निकाल रहे हैं, है ना। अब y, अगर x का मान हमने ले लिया दो, x का मान दो ले लिया तो y का मान कितना आएगा, यहां देखो x का मान दो लेने पे एक बार दो इसमें रख के देखेंगे, दो गुणे दो माइनस वाई बराबर पांच, दो गुणे दो चार हो गया, चार उधर जाके माइनस होगा तो माइनस वाई का मान आ गया पांच माइनस चार एक, यहां से y आ गया माइनस एक। मतलब जब x बराबर आपने दो लिया था तो y का मान आ गया माइनस एक। हमने टेबल बना लिया दोनों ग्राफ के, दोनों समीकरण के लिए। अब हमारा काम क्या है, ग्राफ बनाना। ग्राफ कैसे बनाते थे, सबसे पहले सर एक्सिस बनाएंगे। सबसे पहले हम एक्सिस बनाएंगे, यहां पर एक्सिस बना लेते हैं सबसे पहले। ध्यान से देखेंगे एक बार, सबसे पहले एक्सिस कैसे बनाएंगे, जैसा अभी बनाया था हमने, ये y अक्ष हो गया अपना और ये अपना हो गया x अक्ष, x x डैश क्या लिख देंगे यहाँ पे, x x डैश, और यहां पर क्या लिखने वाले हैं, y y डैश, और यहां पर तो शून्य हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच, इधर भी मार्क करेंगे माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पांच, ऊपर की तरफ एक दो तीन चार पाँच, नीचे की तरफ minus one minus two minus three minus four minus five. Clear है ये, कोई डाउट यहां तक नहीं है। अब देखेंगे एक एक पॉइंट को पकड़ेंगे हम। जब x का मान, पहले इसको बनाते हैं, x का मान जब जीरो था तो y का मान माइनस पांच था, जब x का मान सर जीरो था तो y का मान माइनस पांच था, ये हो गया। उसके बाद से जब x का मान दो था तो y का मान माइनस एक, जब x का मान दो था तो y का मान माइनस एक, ये पॉइंट आ गया। दोनों पॉइंट को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे आप, ये बन गया इस वाले समीकरण का ग्राफ। अब ऊपर वाले समीकरण का ग्राफ बनाएंगे। इसमें देखिए जब x का मान शून्य था तो y का मान पांच था, जब x का मान शून्य था तो y का मान कितना था, पांच था, और जब x का मान एक था तो y का मान दो था, जब x का मान एक था तो y का मान दो था। ये दोनों पॉइंट्स मिल चुके हैं आपको। इन दोनों पॉइंट्स को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे ऐसे करके, और इसको भी बढ़ा देंगे। तो ये दोनों ही दोनों ही अपने समीकरणों का क्या बन चुका है, ग्राफ बन चुका है। आई होप कि ये बहुत बढ़िया से समझ में आ चुका होगा, आसान भी था। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे बढ़ेंगे हम लोग। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बेहतरीन। अब देखते हैं आगे का टॉपिक। अभी तक हमने क्या क्या सीखा, समीकरण क्या होते हैं, एक चर वाले समीकरण क्या होते हैं रैखिक, दो चर वाले रैखिक समीकरण क्या होते हैं। उसके बाद हमने देखा कि समीकरणों का हल क्या होता है, फिर ग्राफ कैसे बनाते हैं, ये सारी चीजें हम सीख चुके हैं। आगे की बात करते हैं दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म का हल। अभी तक जो हमने हल किया था वो केवल रैखिक समीकरण का किया था, वो केवल एक चर वाले और दो चर वाले रैखिक समीकरण का किया था। लेकिन अब हम बात करने वाले हैं रैखिक समीकरण युग्म का हल। नाइन्थ क्लास में आपने क्या पढ़ा था एक बार याद कीजिए, वहां पर बस पढ़ा था दो चर वाले रैखिक समीकरण और उसी का हल। युग्म का हल नहीं पढ़ाया गया था, युग्म का हल आपको टेंथ क्लास में पढ़ाया जाता है। ध्यान से समझें इसको, x और y के मानों से संबद्ध कोई भी युग्म जो दोनों समीकरणों को संतुष्ट करे उसी को हम क्या बोल देंगे, रैखिक समीकरण का हल। कहने का मतलब एक हम दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म लिखेंगे, x धन y बराबर दस और x माइनस वाई बराबर चार। अगर मैं बोलूं x बराबर सेवन एंड y बराबर थ्री, क्या ये दिए हुए रैखिक समीकरण युग्म का हल है? अगर दोनों को संतुष्ट करता है तो हल है, नहीं करता है तो हल नहीं है। कहने का मतलब संतुष्ट करना क्या होता है, सेटिस्फाई क्या होता है, x की जगह पर सात और y की जगह पर तीन रखने पर अगर left hand side right hand side के बराबर हो गई तो हल है। यहाँ देखो सात धन तीन दस, ये तो हल है, इसमें तो काम कर रहा है। सात माइनस तीन, x की जगह पर सात, y की जगह पर तीन, सात माइनस तीन बराबर चार, दोनों जगह पर काम कर रहा है। मतलब कि दिया हुआ जो युग्म है x का और y का, दिया हुआ जो युग्म है x और y का सात और तीन, वो दिए हुए रैखिक समीकरण युग्म का क्या होगा, एक हल है। क्लियर है बात, समझ में आ गया? ठीक है, आगे देखते हैं। जैसा कि आपको पता है ये क्या होता है, मानक रूप होता है, ये तो मैंने पहले ही बता दिया। तो रैखिक समीकरण युग्म को हल करने के दो दो मेन मेथड होते हैं। मेन मेथड क्या, एक तो आपकी आलेखी विधि हो गई ग्राफ बनाने की, और जैसा कि हमने अभी ग्राफ बनाया भी था, और ग्राफ जहां भी कट करते हैं एक दूसरे को काटते हैं, वही क्या होता है, उस समीकरण का हल होता है। मैंने आज स्टार्टिंग में भी आपको बताया ये। एक तो आलेखी विधि हो गई और दूसरी क्या हो गई, बीजगणितीय विधि। दूसरी कौन सी विधि, बीजगणितीय विधि। अब बीजगणितीय विधि में तीन विधियां हैं, पहला प्रतिस्थापन, दूसरा विलोपन और तीसरा वज्रगुणन विधि। वज्रगुणन विधि हमारे सिलेबस में नहीं है, हटा दिया गया है, तो इसकी हम बात नहीं करेंगे। ये डिलीटेड है, ये हटा दिया गया है, तो इसकी बात हम नहीं करेंगे। हम बात करेंगे प्रतिस्थापन विधि की और हम बात करेंगे विलोपन विधि की, किसमें, बीजगणितीय विधि में। क्लियर है इतनी बात?
क्या ये समझ गए कि कैसे कैसे हल निकालना? एक तो ग्राफ से हल निकालना आना चाहिए आपको, और दूसरा प्रतिस्थापन और विलोपन विधि से हल निकालना आना चाहिए। इसकी बात हम आगे कर रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि आलेखीय विधि से किस प्रकार से हल निकाला जाता है। आलेखीय विधि से, जैसे कि अभी मैंने दो समीकरण लिखा था, x धन y बराबर दस और दूसरा हम बदल लेते हैं इस बार x माइनस वाई बराबर दो। इन दोनों समीकरणों का हम ग्राफ बनाएंगे और देखेंगे कि ग्राफ से हल कैसे निकालते हैं, ग्राफ बना के, आलेख बना के हल किस प्रकार से निकालते हैं। तो देखिए ध्यान से, सबसे पहले क्या करना है, पहला समीकरण लेना है आपको x धन y बराबर दस और इसकी टेबल बना लेनी है और दो मान निकाल लेने हैं। कैसे, अभी पता चल जाएगा कैसे। जब x बराबर आप शून्य रखेंगे इसमें तो शून्य, ये तो शून्य हो गया, y का मान दस आ जाएगा। मतलब जब x बराबर जीरो था तो y बराबर दस था। ऐसे ही जब y बराबर जीरो था, जब इसको आप शून्य करेंगे तो x बराबर दस आ जाएगा। ऐसे ही मतलब कि दोनों के दो दो पॉइंट निकाल लेंगे, जैसा कि हमने पिछले दो क्वेश्चंस में किया था। अभी दो ग्राफ अभी सिखाया हूं ना बनाना, वैसे ही ग्राफ बनाना है। ग्राफ बनाना तो आपको समझ में आ चुका है। X माइनस वाई, अब दूसरा वाला ले लेते हैं, x माइनस वाई बराबर कितना है, दो, दो है। X माइनस वाई बराबर कितना है, दो है। इनका हल कितना हो जाएगा, दो एक्स बारह एक्स छः, ठीक है ठीक है। X माइनस वाई बराबर दो है। चेक कर रहा था ना मैंने, खुद से लिखा है ना वो, तो देख रहा था कहीं समीकरण गलत ना हो जाए या बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो जाए आपके लिए। ऐसा लिखना पड़ेगा ना जिससे कि आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक बार में ही समझ में आ जाए। क्लियर है बातें? ठीक है। यहां पर जब आप y का मान जीरो रखते हैं, इस y को जब जीरो रखेंगे तो x कितना दिख रहा है, दो, तो x का मान दो आता है। सर जब y को शून्य रखा तो x का मान दो आया। जब हम x को शून्य रखते हैं, आओ रख के दिखाता हूं मैं, शून्य माइनस वाई बराबर दो, माइनस वाई बराबर दो, तो y बराबर कितना हो जाएगा, माइनस दो। देखो जब माइनस चिन्ह उधर भेजते हो, अकेला किसी नंबर के साथ नहीं गया है, अकेला गया है, तो माइनस का माइनस ही लिखना है आपको। तो सर जब x बराबर शून्य होगा तो y का मान हमारा माइनस दो आएगा। हमने टेबल तो बना लिया, अब हमें काम क्या करना है, ग्राफ बनाना है। ग्राफ बनाने का सबसे पहला काम क्या है सर, एक्सिस बनाना, अक्ष बनाना। ये हो गया अपना y अक्ष। Y अक्ष को थोड़ा सा और बड़ा करना पड़ेगा हमें, और ये हो गया सर अपना x अक्ष। ये दोनों बना दिया मैंने। अब इस पे पॉइंट्स मार्क कर लो। देखो x पे कहां तक जाना है, दस तक, y पर भी कहां तक जाना है, दस तक, ठीक है। X पर दस तक और y पर दस तक जाना है। एक काम करते हैं, चलो ठीक है पहुंच जाएंगे, इतनी जगह तो है, या थोड़ा सा बेहतरीन कर लेते हैं इसको। बेहतरीन करने का मतलब जगह ऐसी रहे कि कम ना पड़े, नहीं तो बाद में कम पड़ेगी तो आपको भी दिक्कत होगी और मुझे तो होगी ही। तो इस ग्राफ को अपना हम शिफ्ट कर लेते हैं थोड़ा सा इधर। अभी बढ़िया लग रहा है यहाँ पे, हाँ ठीक है, ओके। और इसको भी थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, इसको भी थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। क्या ये पूरी लाइन गायब हो रही है? हाँ, कोई बात नहीं, रहने दो। अब देखो, अब यहाँ ध्यान से देखेंगे आप, ये तो जीरो हो गया, ये one two three four five six seven eight nine, ये टेन तक पहुंच गए। ऐसे ही आप वाई अक्ष पर जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस। दोनों एक्सिस पे हमने धनात्मक साइड में बना दिया, ऋणात्मक साइड में भी बनाना है। ऋणात्मक साइड में माइनस दो जाना है और बस यही माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, और यहाँ पर भी बना लें कुछ, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन। इतने में अपना काम हो जाएगा, इससे ज़्यादा बनाना भी नहीं अपने को। सबसे पहले हम बात करते हैं ऊपर वाले टेबल की। जब x का मान जीरो था तो y का मान दस था। सर जब x का मान जीरो था y का मान दस था, ये बिंदु हो गई। और जब x का मान दस था तो y का मान जीरो था, ये वाली बिंदु हो गई। इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे और ज्वाइन करते हुए एक लाइन बनाएंगे इस प्रकार से। ये तो पहले वाले का ग्राफ बन गया, ये अपना पहले वाले का ग्राफ, इसका ग्राफ बन चुका है। अब हम नीचे वाले का ग्राफ बनाएंगे, मतलब कि इसका ग्राफ बनाने वाले हैं। जब y जीरो था तो x दो था, जब y जीरो था तो x कितना था, दो था। क्लियर है ये? जब y जीरो तो x दो, और जब x जीरो तो y माइनस दो, जब x जीरो तो y माइनस दो। अब इन दोनों को मिलाते हुए एक लाइन बनाएंगे, ठीक है, इन दोनों को मिलाते हुए एक लाइन बनाएंगे। ध्यान से देखना, मेरे पास स्केल नहीं है तो थोड़ी सी लाइन हल्की फुल्की टेढ़ी हो सकती है, तो उसको थोड़ा सा आप मैनेज करेंगे, क्योंकि आप जब स्केल से इसको ग्राफ पर बनाएंगे तो बहुत ही बेहतरीन बनेगा। क्लियर है इतना? सर ये तो अभी आपने सिखाया था पिछले दो क्वेश्चन में भी, लेकिन हम क्या सीख रहे हैं कि ग्राफीय विधि से हल कैसे निकालते हैं। ये तो हमने ग्राफ बनाना तो पहले भी सीख लिया था। आइए देखते हैं हल कैसे निकालते हैं। हल निकालने के लिए जहां दोनों ग्राफ कट कर रहे हैं वही हल होता है, मतलब ये जो बिंदु है, ये जो पॉइंट है, वही हल होगा। इसका कोऑर्डिनेट कितना होगा, इसका निर्देशांक कितना होगा, तो देखो y अक्ष पे मिला दो और x अक्ष पे मिला दो, जहां पे कट कर रही है वही निर्देशांक। x पे कहां पे आ रहा है, चार पे, और y पे कहां पे आ रहा है, छह पे। मतलब कि यहां पर, अच्छा उल्टा आ गया, x के पे, x पे छह जाना चाहिए था और y पे चार, x पे छह जाना चाहिए था और y पर चार, तब तो आएगा। ये थोड़ा सा गड़बड़ आ रहा है, एक मिनट रुकेंगे और देखेंगे।
ये वाली लाइन हमें दोबारा से बनानी पड़ेगी, क्योंकि वही मैं बोल रहा था ना कि मेरे हाथ में स्केल तो है नहीं, तो ऊपर नीचे थोड़ा सा बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम सही करेंगे। ठीक है, ये वाला तो क्लियर था अपना। ठीक है, देखिए जैसे मुझे पता है कि ये कहाँ कटने वाले हैं, छः और चार पर, मतलब इनको कुछ यहाँ पर कटना चाहिए। ठीक है, तो ऐसा सेट करते हैं कि वहीं पे कटे। जब आप ग्राफ बनाएंगे ना इसका अपने ग्राफ पेपर में, तो एग्जैक्ट उसी पर कटेगा। अभी क्यों नहीं कट रहा है, अभी मुझे सेट क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि मेरे पास स्केल नहीं है अभी, मेरे पास अभी स्केल नहीं है, इसीलिए मुझे ऐसा करना पड़ रहा है। ये दोनों पॉइंट फिर से मार्क करेंगे, दो कॉमा जीरो, एक्स पर दो और वाई पर जीरो, ये हो जाएगा आपका एक्स पर दो और वाई पर जीरो आपका ये वाला पॉइंट हो जाएगा, और एक्स पर जीरो और वाई पर माइनस दो आपका ये वाला पॉइंट हो जाएगा। इस पॉइंट को थोड़ा सा ऊपर बनाएंगे, ये माइनस वन हुआ था अपना, ये माइनस दो और ये माइनस तीन। तो हमें कौन सा पॉइंट मार्क करना था, x पर जीरो और y पर माइनस दो, ये वाला पॉइंट। अब इन दोनों को मिलाती हुई एक लाइन खींचेंगे। अभी भी वहां पे नहीं जा रहा है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि वहां पहुंच जाए जहां मुझे पहुंचाना चाहिए। जब आप ग्राफ पर बनाएंगे इसको तो ज़्यादा बढ़िया बनेगा। अभी स्केल नहीं है मेरे पास, इसलिए थोड़ा सा ये ऐसे आनी चाहिए, थोड़ी सी टेढ़ी लग रही होगी आपको, लेकिन आप मैनेज करेंगे क्योंकि ग्राफ बनाना आपको पहले ही सिखा दिया गया है। इस प्रकार से आप ग्राफ तो बना लेंगे। ग्राफ बनाने के बाद, ग्राफ बनाने के बाद ये दोनों जहां एक दूसरे को काट रही हैं उसी बिंदु का निर्देशांक क्या हो जाएगा, तो x पर आपका छह आ रहा है और y पर आपका कितना आ रहा है, चार। तो इस बिंदु का निर्देशांक ही आपका हल हो जाएगा। जब आप ग्राफ पेपर पर बनाएंगे अपने आप छह और चार पर कट करेंगी। आप बनाकर देखना और कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना कि क्या एग्जैक्ट छह और चार पर कट कट रही हैं कि नहीं कर रही हैं। पहला वाला x का होता है, मतलब x बराबर छः आ जाएगा, और दूसरा वाला y का होता है, मतलब y बराबर चार आ जाएगा। क्या ये दोनों सॉल्यूशन सही हैं? यहाँ रख के देखिए, छः धन चार दस आ रहा है, सही है। छः माइनस चार दो आ रहा है, सही है। तो वो चीज़ आप देखेंगे ग्राफ पर बहुत बढ़िया बनेगा। बनाकर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि सर मजा आ गया, छः और चार पर बिल्कुल कट रहा था और इसी का ग्राफ बनाना है। क्लियर है बात? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका और हम बढ़ेंगे आगे की तरफ और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, अपना नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। प्रश्न संख्या चार, चार में क्या बोल रहा है ध्यान से देखिए। इसमें बात की गई है निम्नलिखित रैखिक समीकरण युग्म को आलेखीय विधि से हल कीजिए, मतलब कि हमें फिर से ग्राफ बनाना है। तो आपको ग्राफ बनाना मैंने सिखा ही दिया है, इसको आप ग्राफ पर बनाएं और बताएं कि x और y दोनों एक दूसरे को कहां पर काट रहे हैं। याद रखना इसी विधि से हल करना है आपको, ये आपके लिए होमवर्क है मेरी तरफ से।
आपको सिखा दिया है मैंने, इसको बना क्यों नहीं रहा हूं, क्योंकि ग्राफ बनाना आपको मैंने सिखा दिया है। अभी मैं बनाऊंगा तो वो इधर उधर कट करेगा, इससे बढ़िया है कि मेरे स्टूडेंट्स मुझसे बढ़िया काम करें, क्योंकि ग्राफ बनाना आपको सिखा दिया गया है। ग्राफ पेपर पर आप खुद प्रैक्टिस करें, खुद बनाकर बताएं मुझे कि दोनों एक दूसरे को एग्जैक्टली कहाँ पर काट रहे हैं। फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये कहाँ पर काटने चाहिए। बाई चांस अगर आपसे नहीं बन रहा है ग्राफ, या डाउट है अभी भी कि सर ग्राफ बनाने नहीं आया, या ग्राफ बनाने आया तो इसका सॉल्यूशन नहीं निकाल पा रहा हूं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसका सॉल्यूशन अगर आपसे नहीं होगा तो मैं इसको प्रैक्टिस सेट में करा दूंगा जब लाइव क्लास अपनी चलेगी तब। क्लियर है? इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें, जिससे कि आप इसका ग्राफ जरूर बनाएं घर पर और मुझे बताएं कि आपसे हुआ कि नहीं हुआ। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। यहाँ पे क्या है, रैखिक समीकरण युग्म ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर शून्य तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर शून्य के संगत रेखाओं का आलेखीय निरूपण, बीजगणितीय व्याख्या तथा संगतता निम्नलिखित सारणी में दिया गया है। यहाँ पे यो सब कुछ लिखा गया है जो आपके लिए जरूरी है। अभी तक अगर मैं आपसे पूछूं, अभी तक जितना हमने पढ़ा है इसमें आपको क्या दिया था, दो रैखिक समीकरणों का युग्म दिया था, रैखिक समीकरण का युग्म आपके पास था, मतलब दो समीकरण था। अब दोनों समीकरण जब आप ग्राफ बनाएंगे तब आपको पता चल रही थी कि ऐसे काट रही हैं एक दूसरे को, या एक दूसरे के समांतर हैं, या एक दूसरे के ऊपर हैं। लेकिन ये टॉपिक पढ़ने के बाद आपको ग्राफ बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आप समीकरण को देखकर ही बता देंगे कि वो एक दूसरे को काटेंगी या पैरेलल होंगी या ओवरलैपिंग होंगी, देखते ही बता देंगे, मतलब ग्राफ की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, बिना बनाए बता देंगे कि कैसी होने वाली है। इसके लिए क्या जानना पड़ेगा आपको, इसके लिए आपको याद होना चाहिए कि ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो और ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो। <coughs> सॉरी, मतलब कि जो अपना जो अपना व्यापक रूप है, मानक रूप है रैखिक समीकरण युग्म का, वो आपको पता होना चाहिए। जब ये पता होगा तो आप ये सारी चीजें निकाल लेंगे, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two कितना होगा। ये निकालने के बाद अभी हम क्वेश्चंस करेंगे, वहां मैं बताऊंगा कैसे निकालते हैं। ये निकालने के बाद अगर A one upon A two, B one upon B two equal नहीं है, बराबर नहीं है, तो ये प्रतिच्छेदी रेखाएं होंगी, मतलब इसका ग्राफ जो बन रहा होगा कुछ इस प्रकार से बन रहा होगा जैसा अभी तक बना है हमारा। इसमें क्योंकि ये केवल एक जगह पर काट रही हैं तो केवल और केवल एक ही हल होगा, मतलब अद्वितीय हल होगा। और जहां पर भी आपको हल मिल रहा है वो निकाय कैसा होता है, संगत होता है। जहां पर आपको हल मिल रहा है वो निकाय संगत होता है, जहां पर हल नहीं मिल रहा है वो निकाय कैसा होता है, असंगत होता है। क्लियर है? अब हम बात करेंगे जब तीनों बराबर हो जाएंगे, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two तीनों ही बराबर हो जाएंगे, तब आपको संपाती रेखाएं कुछ इस प्रकार की मिलेंगी, एक दूसरे के ऊपर एक दूसरे को ढकी हुई। और यहाँ पर आपको, क्योंकि ये हर एक बिंदु पर काट रहे हैं एक दूसरे को, तो यहाँ पर आपको अनंत हल मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी हल मिल रहे हैं, इसलिए ये भी निकाय कैसा है, संगत निकाय होगा। हम बात करते हैं कि जब पहले के दो तो बराबर हैं, लेकिन ये C one upon C two के बराबर नहीं है, सी वन बटे सी टू के बराबर नहीं है, ऐसी रेखाएं क्या होती हैं, समांतर रेखाएं होती हैं। ऐसी रेखाओं को हम क्या नाम देंगे, ऐसी रेखाओं को हम नाम देंगे समांतर रेखाएं, जहां आपको कोई भी हल नहीं मिलेगा, कोई हल नहीं मिलेगा। अब जब कोई हल नहीं मिलता है तो निकाय कैसे होते हैं, असंगत निकाय होते हैं। क्लियर है ये बात, कोई डाउट नहीं है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वो सारी इंफॉर्मेशन एक साथ मिल गई जिसकी जरूरत है आपको इस चैप्टर में। अब देखते हैं आगे, इस पर बेस्ड क्वेश्चन प्रश्न संख्या पांच बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहां पर बोल रहा है कि दो रेखाएं हैं, यदि रेखाएं दो एक्स धन के वाई बराबर एक और तीन एक्स माइनस पांच वाई बराबर सात के अद्वितीय हल हैं। अद्वितीय हल कब होते हैं सर? अद्वितीय हल तब होते हैं जब ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं। और यहाँ पे कंडीशन क्या होती थी, ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू, यही होता था। अब यहां पर देखो ए वन बटे ए टू क्या होता है, पहला वाला एक्स का गुणांक, ये ए वन हो गया और ये ए टू हो गया, दो बटे तीन। ऐसे ही बी वन बटे बी टू कितना होता है, वाई का, वाई का गुणांक के बटे माइनस पांच। सी वन सी टू से मतलब ही नहीं है क्योंकि हमसे प्रतिच्छेदी रेखाओं की बात की गई है, तो इतने में ही काम हो जाएगा। आप लिख देंगे ए वन बटे ए टू मतलब दो बट, यहाँ पे लिखेंगे क्या बोल रहा है, अद्वितीय हल के लिए क्या लिखेंगे, अद्वितीय हल मतलब यूनिक सॉल्यूशन। अद्वितीय हल के लिए जब आपको अद्वितीय हल चाहिए ना, तो ऐसे केस में क्या होता है, ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू, जैसा कि मैंने वहां बताया है आपको। अब आप इसका मान यहाँ पे रख देंगे, ए वन बटे ए टू की जगह दो बटे तीन रखेंगे, not equal to B one बटे बी टू क्या है, k minus five, k upon minus five. तिर्यक गुणा करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो तीन गुणे के नॉट इक्वल टू, जब बीच में नॉट इक्वल टू है तो वैसे ही चलाना है आपको, नॉट इक्वल टू माइनस पांच गुणे दो माइनस दस, और यहां से आपका k का मान नहीं होना चाहिए किसके बराबर, माइनस दस बटे तीन के बराबर। मतलब इस संख्या को छोड़कर, माइनस दस बटे तीन को छोड़कर दुनिया में जितनी भी वास्तविक संख्याएं हैं यहां पर कुछ भी हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, माइनस दस बटे तीन। मतलब कि हम लिख सकते हैं कि माइनस दस बटे तीन को छोड़कर छोड़कर के का कोई भी मान हो सकता है, के का कोई भी मान वास्तविक संख्या के रूप में हो सकता है, कोई भी मान वास्तविक संख्या के रूप में हो सकता है। मेरी बात क्लियर हो गई आपको? संख्या के रूप में हो सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस हमेशा आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको जो भी पीछे टेबल दिखाई गई थी बहुत ही बढ़िया से लर्न होनी चाहिए। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे। हम देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना। प्रश्न संख्या छह, यहाँ पे बात हो रही है रैखिक समीकरण युग्म, दो युग्म दिए हैं, संगत है या असंगत। आपको पता होना चाहिए संगत कब होता है सर, जब हल मिलता है। हल कब मिलता है? या तो प्रतिच्छेदी रेखाएं हों तब हल मिलता है, या तो ओवरलैपिंग हो एक दूसरे के ऊपर तब हल मिलता है। मतलब अगर ये कंडीशन है तो संगत आएगा, और अगर समांतर हो गई तो वो असंगत आएगा, अगर समांतर हो गई तो वो असंगत आएगा। आइए देखते हैं ये कैसे पता चलेगा। क्या ग्राफ बना के पता चलेगा? नहीं, ग्राफ बना के नहीं पता चलेगा। यहां पर हम ए वन बटे ए टू का मान निकालेंगे, पहला x का और पहला x का। पहले तो समीकरण जो है टूटे फूटे रूप में लिखा गया है, हम इसको मानक रूप में लिखेंगे, मतलब सबको एक तरफ करेंगे। पहला समीकरण क्या है, चार एक्स माइनस पाँच वाई माइनस बारह बराबर शून्य। दूसरा समीकरण क्या है, इसको ढंग से लिखेंगे तो आठ एक्स, इसको भी उधर ले जाओ माइनस दस वाई, इस बीस को भी उधर ले जाओ तो कितना, माइनस बीस बराबर शून्य। क्लियर है ये, कोई डाउट नहीं है, बहुत बढ़िया। अब देखें, अब ए वन बटे ए टू लिखना बहुत आसान हो गया है। ये आ जाएगा एक्स वाला पहला, यहाँ भी एक्स वाला चार बटे आठ, मतलब कि एक बटे दो। ए वन बटे ए टू आ गया एक बटे दो। इसी प्रकार से बी वन बटे बी टू कितना हो जाएगा, माइनस पाँच बटे माइनस दस, ये कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, एक बटे दो। और इसी प्रकार से आप बताएंगे मुझे दोस्त कि सी वन बटे सी टू कितना आएगा, तो देखिए माइनस बारह बटे माइनस बीस, माइनस बारह बटे माइनस बीस, इसको माइनस से माइनस काट देंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी, मतलब तीन बटे पाँच। आप यहाँ देख सकते हैं कि ए वन बटे ए टू का मान बी वन बटे बी टू के मान के बराबर है, लेकिन वो सी वन बटे सी टू के मान के बराबर नहीं है। यहाँ से हम क्या देख पा रहे हैं, ए वन बटे ए टू का मान बी वन बटे बी टू के मान के बराबर है, लेकिन सी वन बटे सी टू के मान के बराबर नहीं है। कहने का मतलब है कि ये कैसा हो जाएगा, असंगत हो जाएगा, ये समांतर रेखाओं का केस हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे असंगत निकाय होगा, ये समांतर रेखाओं का केस है, असंगत है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। तो देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या है। ये तो समझ में आ चुका होगा। तो ये सारी कंडीशंस आपको A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two वाली लर्न होनी चाहिए।
अब देखते हैं रैखिक समीकरण युग्म करने के लिए जो बीजगणितीय विधियां हैं, कहने का मतलब प्रतिस्थापन विधि जिसको हम सब्स्टिट्यूशन मेथड बोलते हैं और विलोपन विधि जिसको हम एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं, इनकी बात करते हैं कि इनको कैसे देखते हैं, इनको कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम प्रतिस्थापन विधि की बात करेंगे। यहाँ पे हम दो क्वेश्चंस करने वाले हैं। एक तो वही वाला अपना x धन y बराबर दस और x माइनस वाई बराबर कितना था, दो। एक ये करेंगे, एक में हम देखेंगे और जिससे कि आपको क्लियर हो जाए, यहीं से क्लियर हो जाएगा। खैर देखिए यहाँ पे दो समीकरण हैं, एक ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया। मेथड क्या है प्रतिस्थापन विधि का कॉन्सेप्ट समझिए पहले। मेथड ये है दोस्त कि यहाँ पे दो समीकरण हैं, दोनों में से किसी में किसी भी समीकरण से आप x या y का मान निकाल लीजिए, दोनों में से किसी भी से भी, जिससे आपको आसान लगे। मुझे आसान लग रहा है कि दो से x का मान निकाल लो, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, किसी भी समीकरण से x या y का मान निकाल लेना है। जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कि मैंने समीकरण संख्या दो से x का मान निकाल लिया और जहां से निकाला है उसमें नहीं रखना, जहां से निकाला उसमें नहीं रखना। आपने दो से निकाला है तो कहां रखेंगे इसको, एक में। x का मान समीकरण संख्या एक में रखने पर, मतलब x की जगह हम रख, क्या रख देंगे, दो धन y, और आगे धन का y है बराबर का दस है। अब y धन y अपना दो हो गया और ये दो उधर जाके माइनस हो जाएगा, मतलब दो y बराबर आठ आ गया। तो मेरे दोस्त y बराबर कितना आ जाएगा, आठ बटे दो मतलब कि चार। जैसे ही आपको y का मान पता चल गया, y का मान यहाँ पर रखा दो, तो x बराबर कितना था, दो धन y, y की जगह चार लगा दिया और छः आ गया। तो आपको x भी पता चल गया और y भी पता चल चुका है। तो ये काम करना है आपको प्रतिस्थापन विधि में, मतलब कि दिए हुए दोनों समीकरण में से किसी भी समीकरण से आपको x या y का मान निकाल लेना है। <coughs> सॉरी, x या y का मान निकाल लेना है किसी भी समीकरण से, और जिस समीकरण से निकाले हैं उसमें नहीं रखना, आपको कहाँ रखना है, आपको दूसरे वाले समीकरण में रखना है। जैसे कि हमने यहाँ पर दो से निकाला, दो से मान निकाला और कहाँ रख दिया, एक में। X y आ गया और y का मान यहाँ, यहाँ या यहाँ कहीं भी रख दो, x आ जाएगा। क्लियर है? आइए इस पे बेस्ड एक क्वेश्चन देखते हैं। ये निम्न रैखिक समीकरण को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए तथा सत्यापित भी कीजिए। आइए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। तो पहला समीकरण आपको दिया हुआ है x धन आठ वाई बराबर उन्नीस और दूसरा समीकरण आपके पास है दो एक्स धन ग्यारह वाई बराबर अट्ठाईस। ये दोनों समीकरण आपको पता है। हम क्या करेंगे, आसान कहां से लग रहा है आपको x या y निकालना, यहां से लग रहा है सर x अकेला है तो उठा लो समीकरण एक को, ये एक है और ये दो है। समीकरण एक को उठा लिया और यहां से x बराबर आ गया उन्नीस माइनस आठ वाई। अब क्या, कहां से निकाले हो आप x का मान, हमने समीकरण संख्या एक से निकाला है, तो रखोगे कहां पर, समीकरण संख्या दो में। x का मान समीकरण संख्या दो में रखने पर तो x की जगह पर हम रख देंगे उन्नीस माइनस आठ वाई, क्या रख देंगे, उन्नीस माइनस आठ वाई धन ग्यारह वाई बराबर अट्ठाईस।
अब ये दो दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे, दो गुणे उन्नीस अड़तीस होता है, ये दो गुणे आठ सोलह हो जाएगा, धन ग्यारह वाई बराबर अट्ठाईस, माइनस सोलह वाई धन का ग्यारह वाई माइनस का पाँच वाई आ जाएगा, और ये अट्ठाईस माइनस अड़तीस हो जाएगा माइनस का दस, ये इससे कट जाएगा और y का मान हमारे पास दस बटे पाँच मतलब कि दो आ चुका है। अब ये y का मान आप यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी, लेकिन आसान होता है यहाँ पर रखना। तो y का मान यहाँ रखेंगे दो, तो x बराबर क्या है हमारे पास उन्नीस माइनस आठ वाई, y की जगह पर आप दो रखेंगे तो आठ गुणे दो हो जाएगा, और उन्नीस माइनस आठ गुणे दो कितना होता है सोलह, मतलब कि x का मान हमारे पास कितना आ गया तीन, x का मान कितना आ गया तीन। अगला पार्ट है सर सत्यापित भी कीजिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पहली इक्वेशन में, <clears throat> पहली इक्वेशन क्या है, x धन आठ वाई बराबर उन्नीस। अब यहाँ पे बायां पक्ष लेंगे, बायां पक्ष में x और y का मान रखें, x धन आठ वाई, x कितना है आपके पास तीन और y कितना है दो, तो x की जगह तीन रखेंगे और y की जगह कितना रखेंगे दो रखेंगे। तीन धन आठ गुणे दो सोलह हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा उन्नीस। तो आप देख सकते हैं कि हमने बायां पक्ष लिया यहाँ पे और दायां पक्ष के बराबर आ गया। ये किसके बराबर आ चुका है, दायां पक्ष के बराबर आ चुका है, मतलब कि ये सत्यापित हो चुका है। इसी प्रकार से आपको एक समीकरण में नहीं दोनों ही समीकरणों में क्या करना पड़ेगा, ये सत्यापन करना पड़ेगा। अब हम दूसरा समीकरण उठाएंगे, दो एक्स धन ग्यारह वाई बराबर अट्ठाईस, दो एक्स धन ग्यारह वाई बराबर अट्ठाईस। अब यहाँ पर x का मान कितना है तीन, तो दो गुणे तीन हो जाएगा, और y का मान कितना है दो, तो ग्यारह गुणे दो हो जाएगा। हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया है, बायां पक्ष लिया है, दो गुणे तीन छः होता है और ग्यारह गुणे दो बाईस होता है, और छः धन बाईस अट्ठाईस हो जाएगा, और ये आर एच एस के राइट हैंड साइड यानी कि दाएं पक्ष के बराबर हो जाएगा। तो ये सत्यापन भी कर दिया, यही पता चल गया कि आपका आंसर सही है या गलत है, क्योंकि बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष के बराबर आ रहा है। तो इसलिए ये दिया हुआ जो हमारा हल निकला हुआ है कि x बराबर तीन और y बराबर दो बिल्कुल सत्य है, बिल्कुल सही है, क्योंकि सत्यापन भी हो चुका है। स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे दोस्त, स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे। आगे देखते हैं कि विलोपन विधि कैसे करते हैं। जैसा कि आपने अभी प्रतिस्थापन विधि में क्या सीखा कि दोनों समीकरणों में से x या y किसी का भी मान निकालो और जिससे निकाले हो उसमें मत रखो, दूसरे में रख दो, बस काम हो जाएगा आपका। आइए देखते हैं विलोपन विधि। विलोपन विधि में मान लो दो समीकरण दिए हुए हैं, पहला समीकरण मैंने लिख दिया दो एक्स धन वाई बराबर, रुको मुझे बना लेने दो, बना रहा हूं ना मैं, पाँच और x माइनस वाई बराबर एक। ये दो समीकरण आपको दिया गया है, इनको आपको विलोपन विधि से हल करना है, विलोपन विधि से हल करना है। इसी समीकरण को मैं दो तरह से बताऊंगा, दो तरह से बताऊंगा, ध्यान से देखना। दोनों विलोपन विधि से ही बताऊंगा, नियम थोड़े से अलग अलग होंगे, जो मैं सिखाना चाह रहा हूं आपको वो सिखा पाऊंगा। ध्यान से सुनिए, मेरी बात सुनिए। सबसे पहले विलोपन विधि में क्या चेक करना होता है हमें, विलोपन विधि में आपको ये देखना होगा कि x या y दोनों में से किसी के गुणांक बराबर हैं कि नहीं। जैसे यहाँ पर आप चेक करेंगे तो x यहाँ पर x का गुणांक दो है, लेकिन यहाँ पर तो एक है, मतलब x का गुणांक बराबर नहीं है। यहाँ पर आप चेक करेंगे तो y का गुणांक भी एक है और यहाँ भी y का गुणांक एक है। चिन्ह की बात नहीं कर रहा हूं दोस्त, यहाँ भी y का गुणांक एक है, यहाँ भी y का गुणांक एक है, बराबर मिल गया। अगर बराबर नहीं मिलता तो आप बराबर करते, अगर बराबर नहीं मिलता तो बराबर करना पड़ता किसी भी संख्या से गुणा करके। कैसे करेंगे अभी देखेंगे, वो बात की बात है कि बराबर कैसे करेंगे। अभी बराबर मिल चुका है, अगर बराबर मिल चुका है तो आपको देखना है कि क्या इनके चिन्ह समान है या विपरीत है, सेम सेम है या अलग अलग है। तो सर ये सेम सेम नहीं है, ये अलग अलग है, एक प्लस का एक माइनस का है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर अगर सेम सेम होते तो, तो हम नीचे वाले के चिन्ह बदल देते, ठीक है। यहां पर क्या है, यहां पर तो विपरीत है, तो आगे क्या करेंगे, ये प्लस वाई से माइनस वाई आपका कैंसिल हो जाएगा। दो एक्स धन एक्स होता है तीन एक्स और पांच धन एक कितना हो जाएगा छः, मतलब x का मान हो जाएगा छः बटे तीन। कहने का मतलब x आ गया अपना दो। अब x का मान कहीं भी रख दो, जैसे x का मान आप समीकरण एक में रखते हो अगर, तो दो गुणे दो धन y बराबर पाँच, ये दो गुणे दो चार, चार उधर जाएगा तो पाँच माइनस चार y का मान एक आ जाएगा। इस प्रकार से करना है। अब सर वो बता दो कि अगर गुणांक बराबर नहीं हुए तो क्या करेंगे। अब इसमें देख लेते हैं, हम y से नहीं खेलेंगे, y से तो खेल चुके हैं जिसके गुणांक बराबर थे। मान लो इसके गुणांक आपको बराबर करने हैं किसके, x के। X के अगर गुणांक बराबर करने हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो वन, अब वन को बनाना है टू, मतलब इस वाले समीकरण संख्या दो में हमें गुणा करना पड़ेगा दो से। जब आप दो से गुणा करेंगे तो देखिए क्या होता है, ऊपर वाले को तो वैसे ही लिख लेंगे, इस वाले समीकरण में दो से गुणा कीजिए। कैसे गुणा करते हैं, इसको भी गुणा करना पड़ेगा, इसको भी और इसको भी, तो ये बन जाएगा दो एक्स, ये बन जाएगा दो वाई और ये बन जाएगा दो। सर अब इस समीकरण को आप देखिए, यहां पर x का गुणांक बराबर हो चुका है, x का गुणांक बराबर हो चुका है, लेकिन सर चिन्ह, चिन्ह भी तो देखना है, चिन्ह दोनों एक जैसे हैं, ये भी धनात्मक ये भी धनात्मक, मतलब कि हमें चिन्ह को क्या करना पड़ेगा, हमें चिन्ह को बदलना पड़ेगा। ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा और ये किसका हो जाएगा, ये भी आपका माइनस का हो जाएगा। क्लियर है बात, कोई डाउट नहीं है। अब देखिए ये कैंसिल हो जाएगा, टू एक्स से टू एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहां पर y धन दो वाई कितना y हो गया, तीन वाई, और ये पाँच माइनस दो कितना हो गया, पाँच माइनस दो कितना हो गया तीन, तो यहाँ से तीन बट्टे तीन y का मान एक आ गया। और y का मान आप किसी भी समीकरण में रख दो, मान लो इसमें रख दो तो x माइनस वाई की जगह पर एक रखेंगे तो एक धन एक दो आ जाएगा। एक बात ध्यान रखना बस कि जब चिन्ह बदलेंगे तो सबके चिन्ह बदले जाएंगे, ऐसा नहीं करना कि किसी एक का चिन्ह बदल दिया काम हो गया। दोनों जगह से एक ही उत्तर आएंगे क्योंकि प्रश्न तो एक ही है, है ना। क्लियर हुआ कि आपको विलोपन विधि में करना क्या है। सबसे पहला काम कि आपको देखना है x या y में से किसी के गुणांक बराबर हैं क्या। मान लो बराबर हैं तो ठीक है, देख लो चिन्ह एक जैसे तो नहीं है, एक जैसे हैं तो चेंज कर दो नीचे वाले को, काट पीट के आगे बढ़ो। विलोपन का मतलब ही होता है गायब करना, या तो y को गायब कर दो या तो x को गायब कर दो, अपने आप काम बन जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और एक सवाल इस पे देखते हैं। निम्न रैखिक समीकरण के युग्म को विलोपन विधि से हल कीजिए। मतलब अपने सिलेबस में बस इतना ही है, तो इसको हम विलोपन विधि से हल कर रहे होंगे कैसे, आइए ध्यान से देखिए इसको। आठ एक्स धन पांच वाई बराबर ग्यारह और एक्स धन वाई बराबर चार। ये पहले समीकरण की बात करते हैं। ये है आठ एक्स धन पांच वाई बराबर ग्यारह और क्या है एक्स धन वाई बराबर चार। अगर आप देख पा रहे हो तो ना तो x का गुणांक बराबर है ना तो y का गुणांक बराबर है। किसको बराबर करना आसान है? दोनों को ही बराबर करना आसान है। अगर आप इस समीकरण को आठ से गुणा करते हैं तो x का गुणांक बराबर हो जाएगा, और अगर आप इस समीकरण को पांच से गुणा करते हैं तो y का गुणांक बराबर हो जाएगा। आइए y का गुणांक बराबर करते हैं। ये समीकरण संख्या एक है, ये समीकरण संख्या दो है। समीकरण संख्या दो में पांच से गुणा करने पर क्या होगा? इसको पांच से गुणा करेंगे, हर एक टर्म को हर एक पद को करना पड़ेगा। पांच एक्स धन पांच वाई बराबर पांच गुणे चार बीस। इसके नीचे आप इसको लिख दें आठ एक्स धन पांच वाई बराबर ग्यारह। मुझे जल्दी से देख के बताओ कि x का या y का किसका गुणांक बराबर हुआ? तो सर y का गुणांक बराबर हो गया। अब बात आती है चिन्हों की, क्या चिन्ह समान चिन्ह है या विपरीत चिन्ह है? सर यहां भी प्लस का है, यहां भी प्लस का है, मतलब कि चिन्हों को बदल दो। नीचे वाले चिन्हों को आपको बदलना पड़ेगा क्योंकि चिन्ह विपरीत होने चाहिए तभी ये कट पाएंगे। विलोपन कर दिया किसका? Y का। विलोपन विधि पढ़ रहे हैं तो y का विलोपन कर दिया। पांच एक्स माइनस आठ एक्स हो जाएगा आपका माइनस का तीन एक्स, बीस माइनस ग्यारह हो जाएगा नौ, और यहां से आपका x का मान कितना आ जाएगा? माइनस का तीन। कोई डाउट? क्लियर है बात यहां तक? ठीक है, बहुत बढ़िया। x का मान आ गया है माइनस तीन, x का मान यहां पे रख दो, जहां भी x दिख रहा है वहां माइनस तीन रखेंगे, माइनस तीन धन y बराबर चार, तो y का मान हो जाएगा, ये माइनस तीन उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, Y का मान आपका हो गया चार और तीन सात। इसको सत्यापित करके देख भी सकते हैं। जैसे x का मान माइनस तीन आया, आठ गुणे माइनस तीन आपको माइनस चौबीस मिल गया, और y का मान सात आया, सात गुणे पांच पैंतीस मिल गया, और माइनस पैंतीस माइनस चौबीस प्लस पैंतीस करेंगे तो आपको ग्यारह मिल गया। मतलब ये आंसर बिल्कुल सही है। क्लियर है? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब हम इसी का पार्ट टू देखते हैं, इसी का पार्ट टू देखते हैं। देखो यहां पर तो x का गुणांक तीन है और यहां पर x का गुणांक एक है, मतलब इसमें अगर हम तीन से गुणा कर दें तो काम बन जाएगा। इस समीकरण में आप तीन से गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, तीन एक्स माइनस तीन वाई बराबर नौ। इसको भी तीन से गुणा करना पड़ेगा, इसको भी तीन से और इसको भी तीन से, ये बन जाएगा। इसके नीचे आप इस समीकरण को लिख दें, तीन एक्स माइनस दो वाई बराबर दस। दोनों समीकरण ऊपर नीचे लिखने के बाद अब हम डिसाइड करेंगे कि क्या जिनके गुणांक एक जैसे हैं क्या चिन्ह समान है। हाँ, यहां भी धनात्मक है, यहां भी धनात्मक है, तो हमें क्या करना चाहिए सर, इसका चिन्ह बदल दो ना, फिर इसका चिन्ह आप बदल दो, ये कैंसिल हो जाएगा। माइनस तीन धन दो माइनस एक आएगा, एक लिखते नहीं तो ये माइनस वाई और यहाँ माइनस एक, वाई का मान यहाँ से क्या निकल के आ गया आपके पास वन। अब y का मान यहाँ रख दो या यहाँ, यहाँ रखना आसान लग रहा है। x माइनस वाई की जगह पे वन बराबर तीन, x बराबर तीन धन एक, मतलब कि x का मान आ गया चार, x का मान आ गया चार। इस चैप्टर में कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स भी हैं, मुझे पता है, तो हमने कुछ तो किया है एक दो टाइप का, बाकी एक अलग से वीडियो आएगी आपके लिए जिसमें कम से कम आठ से दस प्रकार के वर्ड प्रॉब्लम्स दिए होंगे, हर एक प्रकार का उसमें मैं कवर कराऊंगा, जो मैंने पहले ही बता दिया आपको, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है। जो बेसिक वर्ड प्रॉब्लम्स हैं आपके रिवीजन के लिए मैंने इसमें कवर करा दिया, लेकिन हर एक प्रकार के वर्ड प्रॉब्लम्स की वीडियो जल्दी ही आपके पास मैं ला रहा हूँगा, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी मेरे दोस्त। बस जितना पढ़ाया जा रहा है आपको उतना फोकस करके पढ़ो। जो भी आपके पास वीडियो लेक्चर्स हमारे द्वारा Magnet Brains के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं उन पे ध्यान देने की ज़रूरत है, इधर उधर परेशान होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। फोकस्ड होकर स्टडी करो, बिल्कुल बेहतरीन नंबर आएंगे आपके टेंथ क्लास में, उसकी टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि आप हैं Magnet Brains के साथ, तो टेंशन की बात ही नहीं है। ये हमने बहुत ही बेहतरीन रिवीजन किया है अभी, और आई होप कि आपको इस चैप्टर से सब कुछ क्लियर, क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा कि किस प्रकार का समीकरण होता है, आलेखी विधि से कैसे हल करेंगे, बीजगणितीय विधि जिसमें कि हम बात कर रहे हैं प्रतिस्थापन या विलोपन विधि की, इन सारी विधियों से समीकरणों को कैसे हल किया जाता है, इसका एक बेहतरीन रिवीजन किया हमने साथ में मिलके, और बहुत ही बेहतरीन मजा भी आया होगा आपको। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करेंगे, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को क्या करेंगे, शेयर करेंगे, जिससे कि उनकी भी बेहतरीन तैयारी हो सके।
एक छोटी सी बात के साथ आज का लेक्चर मैं समाप्त करूंगा यहीं पे। जैसा कि आपको पता है, मैग्नेट ब्रेन्स जाना जाता है हाई क्वालिटी एजुकेशन के लिए, जहां इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम की भी तैयारी कराई जाती है। ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जिसमें cbse बोर्ड के साथ साथ हम अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कर रहे हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड हैं। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस देख सकते हैं। और मज़े की बात यह है मेरे दोस्त कि ये सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल निःशुल्क अवेलेबल हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इनका लाभ उठाइए, इनसे बेहतरीन पढ़ाई कीजिए, बेहतरीन तैयारी कीजिए। इसके साथ ही बहुत ही बढ़िया नंबर लाना है आपको एग्जाम में, तो इसके लिए ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करना बिल्कुल ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा। इसके साथ ही एक काम और करना है आपको छोटा सा, हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे भी फॉलो करना है, जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारे साथ जुड़ी हुई हर एक न्यूज़ के साथ अपने आप को अपडेट रख सकते हैं। तो इसी अच्छी बात के साथ मैथ की प्रैक्टिस करते रहिए, एकदम लगे रहिए, क्योंकि आप हैं 10th क्लास में, आपको देना है बोर्ड एग्जाम। मिलते हैं अगली क्लास में, और जब तक के लिए थैंक यू सो मच।